वित मंत्री निर्मला सितारमन ने संसद में वितिय वर्थ 24-25 का अंत्रिम बजट पेस कर दिया है इस दोडान उने बड़ा एलान करते हुए कहा कि देश भर में गाउं में 2 करोर और पीम आवास तैयार किये जाएंगे इसके अलावा मध्यम आई वर्ग वालों के लिए भी एक आवासी योजना सुल होगी वित मंत्री ने आईश्मान भारत योजना के दायरे को भी बढ़ाने का ऐलान करते हुए कहा कि अब इसके तहत आसा वर्करों आंगनवारी से करकरताओं को भी कवर किया जाएगा निर्मला सितारमन का यह लगातार छठा बज़र था इसमें उन्होंने टैक्स लेब में कोई बदलाब नहीं किया है जिससे सैलरी क्लास को मायूसी हाथ लगी है जो एस्टेंडर्ड डिडियक्शन में राहत की उमीद कर रहा था वित मंत्री निर्मला सितारमन ने काहा कि डारेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर एसकीम के तहत जंधन खातों के जरिये 34 लाग करोर रुपया ट्रांसफर किये गए इससे 2.7 लाग करोर रुपया की पचत हुई जिससे कल्यानकारी योजनाओं के लिए पैसे की विवस्ता हो प वनेंगे यही नहीं 30,000 वंदे भारत को जिभी वनेंगे बजट भासन में वित मंत्री निर्मला सितारमन ने रूप्चॉप सोलर एसकीम का भी ऐलान किया उन्होंने कहा कि इस एसकीम के तहत एक करोर पड़िवारों को हर महने 300 यूनिट बिजनी फ्री मिलेगी पी एम सुर निर्म बजत पर 24-25. The Indian economy has witnessed profound positive transformation in the last 10 years. The people of India are looking ahead to the future with hope and optimism. with the blessings of the people when our government under the visionary and dynamic leadership of Honourable Prime Minister Shri Narendra Modi assumed office in 2014 the country was facing enormous challenges with Sapka Saat, Sapka Vikas as its mantra the government overcame those challenges in right earnest structural reforms were undertaken pro-people programs were formulated and implemented promptly conditions were created for more opportunities for employment and entrepreneurship the economy got a new vigour the fruits of development started reaching the people at scale the country got a new sense of purpose and hope naturally the people blessed the government with a bigger mandate you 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 you